हेलो फ्रेंड्स, noteskarts में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक है cell division. जैसा कि हमने पहले सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को पांच पार्ट में डिवाइड किया था, तो उसका तीसरा पार्ट है cell division. आइए हम जानते हैं कि सेल हमारी जो होती है वो डिवाइड कैसे होती है और क्यों डिवाइड होती है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। आता है cell division क्या होता है। Cell division is a very important process in all living organism. Cell division क्या होता है? cell division जितने भी ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई भी है तो उसमें cell division होगा। अगर cell division होगा तभी उसकी प्रोजनी क्या होगी, आगे बढ़ेगी। नेक्स्ट आता है it is induced due to the disturbing the ratio between the nucleus and cytoplasm. और ये cell division क्यों होता है और कैसे होता है, इसको कैसे का मतलब अभी आगे जानेंगे। और क्यों होता है तो ये होता है जब सेल में न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के बीच रेशियो जो होता है वो बिगड़ जाता है। दोनों का एक फिक्स रेशियो होता है, अगर वो रेशियो बिगड़ जाएगा तो सेल को डिवाइड होना पड़ेगा, क्योंकि अगर साइटोप्लाज्म ज़्यादा हो जाएगा तो न्यूक्लियस उसको पूरी तरह से कंट्रोल नहीं कर पाएगा, और कंट्रोल नहीं कर पाएगा तो सेल को डिवाइड होना पड़ेगा। नेक्स्ट आता है the sequential procedure follow by the cell and eventually divide into two daughter cell term at the cell cycle. Cell के द्वारा कुछ इवेंट परफॉर्म किए जाते हैं जो कि सिक्वेंशियली होती हैं। सीक्वेंस बाय सीक्वेंस से क्या होता है, सेल का डिवीजन होता है और उस प्रोसीजर को हम क्या बोलते हैं, cell cycle बोलते हैं। नेक्स्ट आता है during the cell division DNA replication and cell growth also takes place. जब हमारा सेल का डिवीजन हो रहा होता है तो उसमें डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, यानी कि एक डीएनए से दूसरा डीएनए बनता है या एक डीएनए मटेरियल से दूसरा डीएनए मटेरियल बनता है और सेल की ग्रोथ ऑलरेडी होती रहती है, तो उसमें सेल की ग्रोथ होती रहती है और फिर बाद में वो दो सेल में डिवाइड हो जाती है। तो ये हो गया cell division. नेक्स्ट हमारा आएगा on the basis of the chromosomal number cell follow two path for division. यानी कि अगर क्रोमोसोम नंबर के बेसिस पे अगर बात करें कि एक सेल में कितना क्रोमोसोम था और बाद में कितना क्रोमोसोम हो गया, अगर इस प्रक्रिया को देखें तो सेल दो टाइप से डिवाइड करती है, एक आता है Mitosis और एक आता है Meiosis. Meiosis क्या होता है? The cell cycle is divided into two basic phases, interphase और एम फेज या Mitosis फेज। जब हम Mitosis की बात करेंगे, Mitosis में क्या होता है, इक्वेशनल डिवीजन होता है। इक्वेशनल डिवीजन होता है। जैसे पहले फादर में था जो भी डीएनए मॉलिक्यूल या क्रोमोसोम नंबर, वही क्या होगा, प्रोजनी में हो जाएगा। उस इस प्रकार के डिवीजन को क्या बोलते हैं हम, Mitosis बोलते हैं। इक्वल यानी कि समसूत्री विभाजन भी बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं तो समसूत्री विभाजन भी बोलते हैं। अब इसके दो फेज में, इसको भी दो पार्ट में बांटा गया है, एक होता है इंटरफेज और एक होता है एम फेज होता है। एक होता है क्या, इंटरफेज और एक होता है एम फेज होता है। चलिए हम जानते हैं डिटेल इंटरफेज और एम फेज के बारे में। पहले सब शायद cell cycle देख लेते हैं। तो cell cycle जो G one S G two, G one S G two जो भी है ये क्या है, इंटरफेज है। ये क्या है, इंटरफेज है, G one S G two. तो जी वन एस जी टू ये क्या है, इंटरफेज है। और एक आता है एम फेज, एम फेज में आता है प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। तो आप समझेंगे हमें प्रोफेज, यानी कि एम फेज, ये हो गया एम फेज हमारा, तो इसमें क्या हो गया, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। और जैसा कि हमने समझा था इंटरफेज में आता है G one S G two, ये G one S G two होता है, G one S G two होता है। ये cell cycle हो गई, इसको cell cycle को आप ध्यान रखिएगा। इसमें एक जी नोट फेज भी आता है, जी नोट फेज हम आपको बताएंगे, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी। चलिए आगे पढ़ते हैं इंटरफेज। इंटरफेज को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। G one phase, G one phase में क्या होता है, cell is metabolically active and cell growth also takes place. G one phase में सेल बहुत ज़्यादा ही एक्टिव होती है, क्योंकि इसमें जो भी सेल की ग्रोथ के लिए जो भी चीज़ें आवश्यक होती है, सिंथेसाइज करनी होती है, वो क्या, क्या चीज़ होती है, सिंथेसाइज हो रही होती है सेल के अंदर। इसलिए क्या होती है, मेटाबॉलिकली वेरी एक्टिव से एक्टिव होती है और cell growth also takes place. S phase also called the synthesis phase because DNA synthesis or replication takes place in the nucleus, centriole duplicates in cytoplasm. S phase क्या होता है, एस फेज को हम सिंथेसिस फेज भी बोलते हैं, क्योंकि डीएनए कंटेंट्स जो है वो क्या हो जाता है, डबल हो जाता है। एक सेल में जो भी डीएनए, मान लीजिए एक सेल में डीएनए का संख्या एक्स था तो बाद में क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। और सेंट्रियोल डुप्लीकेट इन साइटोप्लाज्म, और ये जो प्रोसीजर हो रहा है डीएनए का कहाँ पे होगा, न्यूक्लियस के अंदर होगा। न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, न्यूक्लियस डिवीजन होगा, यानी कि न्यूक्लियस का रेप्लिकेशन होगा, यानी एक, एक डिवीज, एक डीएनए से दूसरा डीएनए बनेगा। और इसी प्रकार से सेंट्रियोल डुप्लीकेट इन साइटोप्लाज्म, और उसी समय साइटोप्लाज्म में सेंट्रियोल का भी डुप्लीकेशन होगा। इस फेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत ही याद रखिएगा। ये कई बार ये भी पूछा जाता है centriole duplicates in the cytoplasm, ये चीजें बहुत बार आती हैं। नेक्स्ट आता है G two phase, mitosis preparation phase, protein synthesis during this stage. Mitosis जो करना है, हमें जो आगे Mitosis करना है उसके लिए प्रिपरेशन फेज होती है। इसके पहले जितनी भी प्रिपरेशन करनी होती है वो जी टू तक ही करनी होती है। G one S G two, यानी जी टू क्या होती है, लास्ट प्रिपरेशन स्टेज आप होती है, Mitosis भी बोल सकते हैं। Protein synthesis during this phase, और प्रोटीन का जो सिंथेसिस होता है वह इसी फेज में होता है, किसमें, जी टू फेज में। तो interphase G one S G two, ये सारी चीजें हो गई जो इसके, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट और छोटे छोटे पॉइंट हमने इसमें कवर अप कर लिया है। आगे हम इसको नोट्स में ऑलरेडी noteskarts.com पे हम इसको नोट्स में प्रोवाइड करा देंगे, आप वहां से जाके उसको चेक कर सकते हैं और अपनी स्टडी को आगे बढ़ा सकते हैं फ्रेंड। तो अभी फिलहाल में हमने इसको शॉर्ट में लिख रखा है, इसकी जो भी एक्टिविटी है उसको आप ध्यान रखिएगा और बाद में नोट्स की सहायता से आप इसको पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट आता है एम फेज यानी mitosis phase. During M phase equal distribution of chromosome occur in progeny cell, यानी कि जब भी हमारा एम फेज चलेगा या मेटाफेज चलेगा तो इक्वल क्रोमोसोम का डिवीजन होगा। जैसे मान लीजिए कि पहले हमारे ह्यूमन सेल में क्या होती है, छियालीस क्रोमोसोम होते हैं, यानी 46 क्रोमोसोम होती है। अगर अगर cell division mitosis कर रही है तो उसमें कितने हो जाएंगे, तो डॉटर सेल में छियालीस छियालीस हो जाएंगे, ठीक है। M phase divided into the four stage on the basis of the chromosomal arrangement. Chromosomal का अरेंजमेंट कैसे है, किस टाइप का है, उसके हिसाब से हम एम फेज को चार पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला आता है प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज। प्रोफेज, प्रोफेज हो गया, ये स्ट्रक्चर प्रोफेज की हो गई, फिर मेटाफेज हो गया, एनाफेज हो गया और टीलोफेज हो गया। तो ये स्ट्रक्चर हो गई। जैसे जैसे डिवाइड होता है वैसे वैसे उसकी स्ट्रक्चर के बारे में दे रखा है, आप उसको आगे हम उसको बता रहे हैं, आप उसको स्ट्रक्चर के साथ ऐसे कंपेयर करके आगे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट आता है prophase. Initiation of of initiation and condensation रहेगा। Initiation and condensation of the chromosomal material, तो यानी कि जो भी हमारा क्रोमोसोमल मटेरियल है, जब जो भी पड़ा उसे हम क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन बोलते हैं। वो क्या होता है, उसका क्या होता है, कंडेंसेशन होने लगता है। वैसे हमारा जो क्रोमेटिन होता है वो रैंडमली फैला हुआ होता है, जैसे धागे होते हैं वैसे वो पूरा फैला हुआ होता है। इसके बाद जब क्या होगा, अरेंज्ड होगा, इनिशिएशन होगा क्रोमोसोमल कंडेंसेशन इसका होने स्टार्ट हो जाएगा इस प्रक्रिया में प्रोफेज में। Centromere towards opposite pole, sorry centrosome move towards opposite poles of the cell and radiates और microtubules called the asters. Centrosome यानी कि सेंट्रियोल और सेंट्रोसोम जो भी हमारा डुप्लीकेट कहाँ पे हुआ था, साइटोप्लाज्म में। अब वो क्या जाएगा, एक पोल से दूसरे पोल पे, यानी कि एक पोल से दूसरे पोल पे जाने लगेगा, सेल के एक पोल से दूसरे पोल पे जाने लगेगा और वहां से माइक्रोट्यूब्यूल्स की स्ट्रक्चर निकलेगी, जिसे क्या बोलेंगे, एस्टर्स बोलेंगे। ये एस्टर बेसिकली क्या होता है, आप लोगों ने जैसे देखा होगा मकड़ी होती है, मकड़ी जब अपना झाला बुनती है तो मिडिल पार्ट होता है और उससे जाले निकले हुए होते हैं। ऐसे ही क्या होता है, एस्टर्स होता है जो सेंट्रोसोम के बाहर निकला हुआ होता है जाले जाले की तरह, और वो क्या करता है, एक क्रोमोसोम को दूसरे क्रोमोसोम से ज्वाइन करने का काम करता है। तो ये इसका पार्ट हो गया, ठीक। End of the prophase, Golgi complex, endoplasmic reticulum, nuclear envelope disappear. जब प्रोफेज समाप्त होता है ना, तो उसमें क्या गोल्जी कॉम्प्लेक्स, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और न्यूक्लियर एनवेलप क्या होता है, डिसअपियर हो जाता है, उसमें उसके बाद दिखाई नहीं देता है। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया। फिर नेक्स्ट आता है क्या, मेटाफेज। चलिए तो इसको प्रोफेज का, प्रोफेज में देख लीजिए क्या हुआ है। प्रोफेज में ये हो गया सेंट्रोमियर और सेंट्रोसोम हो गया, और ये क्रोमोसोम हो गया, क्रोमोसोम हो गया। अब देखिए क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर क्या हो रही है, बनने स्टार्ट हो गई धीरे धीरे, और बाहर से जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और सेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ये सब क्या हो जाएंगी, डिसअपियर हो जाएंगी। नेक्स्ट आता है metaphase. Easily study the morphology of the chromosome. जब क्रोमोसोम की हमें इजिली स्टडी करनी होती है तो हमें किस स्टेज की चुनना होगा, मेटाफेज। Mitosis की मेटाफेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे स्टडी के लिए। Chromosome made of the two sister chromatid and join together by centromere, यानी कि जो इसमें क्रोमोसोम बना होगा ना वो टू, टू क्रोमेटिड स्ट्रक्चर का बना होगा, टू सिस्टर क्रोमेटिड का स्ट्रक्चर बना होगा। जैसे यहाँ पे देखिए टू सिस्टर क्रोमेटिड का ये बना हुआ है, टू सिस्टर क्रोमेटिड से बना हुआ है मेटाफेज में, तो उसी प्रकार से बना हुआ होता है।
Join together by the centromere. और दोनों सिस्टर क्रोमेटिड होती है वो किसके थ्रू ज्वाइन होती है, सेंट्रोमियर के थ्रू होती है, ठीक है। Small disc shaped structure present in the centromere called kinetochore. जो हमारा सेंट्रोमियर जो ज्वाइन करता है दो क्रोमेटिड को, वहीं पे एक स्मॉल में स्पॉट लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, यानी डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर पाया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, काइनेटोकोर बोलते हैं। नेक्स्ट आता है spindle fibre attach to the kinetochore arrange the chromosomal at equator and the forms the metaphase plate. तो क्या करता है स्पिंडल फाइबर, उससे क्या निकलता है, सेंट्रियोल होते हैं जो भी होते हैं, वहां से क्या स्पिंडल फाइबर्स निकले हैं। अब वो स्पिंडल फाइबर्स क्या क्रोमोसोम को अटैच करते हैं और एक जगह पे इकट्ठा करते हैं, यानी कि इक्वेटर पे, दोनों को इक्वेटर पे इकट्ठा करते हैं, जिसे क्या बोलते हैं हम, मेटाफेज प्लेट बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, ये सब मेटाफेज प्लेट बोलते हैं। इसमें देख लीजिए आप, ये क्या है, ये पूरा मेटाफेज प्लेट है, ये जो बना हुआ है स्ट्रक्चर इक्वेटर बना हुआ है, ये ये उसे क्या बोलते हैं, मेटाफेज प्लेट बोलते हैं, उसे मेटाफेज बोलते हैं। तो ये हो गई मेटाफेज स्टेज। नेक्स्ट आता है anaphase. Centromere split and chromatid separated with each other. जैसा कि हमने देखा मेटाफेज में टू सिस्टर क्रोमेटिड बनी थी, सेंट्रोमियर के थ्रू अटैच थी, लेकिन अब क्या होगा, वो उसमें सेंट्रोमियर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, सेंट्रोमियर अलग हो जाएगा, जिससे एक क्रोमेटिड स्ट्रक्चर एक पोल पे और दूसरा क्रोमेटिड स्ट्रक्चर दूसरे पोल पे चला जाएगा। In the microscope single chromatid chromosome structure appear on the opposite poles. तो यही हो जाएगा कि एक एक क्रोमोसोम दिखने लगेगा आपको अपोजिट फेज पे, अपोजिट अपोजिट पोल्स पे एक एक क्रोमोसोम दिखने लगेगा। मेटाफेज में दो दो क्रोमेटिड स्ट्रक्चर दिख रही थी एक क्रोमोसोम में, लेकिन यहाँ पे एक क्रोमोसोम में केवल एक ही क्रोमेटिड स्ट्रक्चर दिखेगी, जिसे हम क्या बोलेंगे, एनाफेज बोलेंगे। नेक्स्ट आता है टेलोफेज। टेलोफेज क्या होता है, chromosomal last lost their identity and form the cluster of the chromatin. अब इसके दौरान, इस दौरान क्या होता है, क्रोमोसोम क्या होता है, लॉस्ट कर देता है अपनी जो भी क्रोमोसोम स्ट्रक्चर जो कंडेंसेशन बनाया तो उसको क्या कर देता है, लॉस्ट कर देता है, और फिर वही धागे लाइक स्ट्रक्चर बना देता है, जिसे क्या बोलते हैं हम, क्रोमेटिन बोलते हैं। Nuclear envelope of endoplasmic reticulum of Golgi complex reform, और फिर से nuclear envelope endoplasmic reticulum Golgi complexes क्या होने लगते हैं, बनने लगते हैं। Also called opposite of the prophase, और ये क्या उसे बोलते हैं, प्रोफेज का अपोजिट भी बोलते हैं, क्योंकि जो भी प्रोफेज में चीज़ें होती है उसका क्या होता है, ये सेम अपोजिट होता है, इसलिए हम क्या बोलते हैं, पॉजिटिव एनाफेज प्रोटीलोफेज बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट स्टेज आती है साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस क्या होती है, साइटोकाइनेसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। After the distribution of genetic material of the form of the furrow in the plasma membrane, the furrow gradually deepen and ultimately divide the cell into two daughter cell. जब भी हमारा क्रोमोसोम मटेरियल दो पोल पे चला गया, दो पोल पे चला गया, अब क्या उसको डिवाइड करना है, तो उसमें क्या बनता है, जो हमारी सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें क्या बनता है, फरो बनता है, फरो बनता है। जैसे मान लीजिए आप क्या लेते हैं, एक पारा ले, मतलब पारा ले लीजिए, कोई पारा का और टुकड़ा ले लीजिए, पारा ले लीजिए। अगर पारे को आप दाबेंगे ना तो वो कई पार्ट में डिवाइड होता है। उसी प्रकार से क्या होता है, फरो बनने लगता है, उसमें एक प्रेशर एग्जर्ट होने लगता है और फरो का फॉर्मेशन होने लगता है।
और फरो क्या होता है, धीरे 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 डीपन होने लगता है। डीप जैसे ही होगा तो वो सेल क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी, दो पार्ट में बन जाएगी, जिससे क्या हो जाए, दो सेल का निर्माण हो जाएगा और इस प्रकार Mitosis क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ होता है Mitosis कंप्लीट होता हुआ साइटोकाइनेसिस तक, यहाँ तक Mitosis कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट cell division होता है Meiosis. Meiosis कैसे होता है उसके बारे में हम जानते हैं। Cell division that reduces the chromosome number by half result in the production of the haploid daughter cell. यानी कि ये भी एक cell division का टाइप होता है। इसमें क्या होता है, जो हमारा क्रोमोसोम नंबर होता है, जैसे मान लीजिए ह्यूमन में 46 क्रोमोसोम होते हैं, तो अब ये क्रोमोसोम कितना कर दिया जाएगा, हाफ कर दिया जाएगा, किसमें, डॉटर सेल में। तो जो भी इसे डॉटर सेल बनेगी उसमें कितने क्रोमोसोम होंगे, 23, 23। तो इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा chromosomal material. Interphase of this division some same as the mitosis division. तो जो इसका इंटरफेज डिवीजन होता है ना, सेलुलर डिवीजन का जो इंटरफेज वाला पार्ट होता है, ये Meiosis में क्या होता है, लगभग लगभग सेम होता है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होती हैं। M phase of the division divide into the two part, meiosis first and meiosis second. और जो इसका एम फेज वाला पार्ट होता है ना, उसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, M meiosis first and meiosis second. Meiosis first and meiosis second के बारे में हम जानते हैं क्या होता है meiosis first and meiosis second. तो आइए हम इसको डिटेल में जानते हैं, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो भी रिप्रोडक्शन के दौरान जो भी गैमेट्स वगैरह बनते हैं तो वो किसके थ्रू बनते हैं, तो Meiosis cell division के थ्रू बनते हैं। और हमारा मोस्ट ऑफ द सेल जो डिवाइड करती है वो किसमें होती है, Mitosis के थ्रू करती है। तो चलिए हम Meiosis के बारे में जानते हैं, Meiosis के दौरान क्या क्या केमिकल चेंजेस आते हैं और क्या क्या मॉडिफिकेशनल चेंजेस आते हैं, समझते हैं उसको। तो meiosis first further divide into the four part में इसको डिवाइड किया गया। Prophase first, prophase first it is divide into the five. पहला पार्ट इसको डिवाइड किया Meiosis फर्स्ट को किसमें, प्रोफेज फर्स्ट, फिर आता है मेटाफेज फर्स्ट, एनाफेज फर्स्ट और टेलोफेज फर्स्ट। तो इसमें प्रोफेज फर्स्ट को डिवाइड किया गया पांच पार्ट में, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पकाइटीन, डिप्लोटीन और डायकिनेसिस। इसको पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। <clears throat> तो सबसे पहले क्या आता है, प्रोफेज यानी कि लेप्टोटीन आता है। लेप्टोटीन आता है, ये हो गया लेप्टोटीन। लेप्टोटीन तो लेप्टोटीन में क्या होता है, सबसे पहले पेयरिंग स्टार्ट होती है। इसमें क्या होता है, पेयरिंग स्टार्ट होती है और एक ऐसा अपीयर करता है, बुकेट लाइक स्ट्रक्चर दिखता है। यानी जब भी आपका फ्लावर का बुकेट होता है उसके लाइक स्ट्रक्चर इसमें क्या होती है, दिखती है। तो इसे क्या बोलते हैं हम, लेप्टोटीन। इसे क्या बोलते हैं, लेप्टोटीन। नेक्स्ट आता है जाइगोटीन। ये जाइगोटीन होता है, इसमें क्या होता है, इसमें कंटिन्यूअस पेयरिंग जो होती है वो कंटिन्यूअस होती रहती है। इसमें क्या होती है, कंटिन्यूअस पेयरिंग होने लगती है, कंटिन्यूअस पेयरिंग होने लगती है। नेक्स्ट आता है पेकाइटिन। पेकाइटिन में क्या होती है, पेकाइटिन होता है एक्सचेंज ऑफ द, इसमें जो क्रोमोसोमल मटेरियल होते हैं उसके बीच में क्या होता है, एक्सचेंज होता है, एक्सचेंज मटेरियल का एक्सचेंज होता है, यानी क्रॉसिंग ओवर वगैरह होता है। नेक्स्ट आता है डिप्लोटीन। डिप्लोटीन में क्या होता है, तो इसमें काइज्मेटा का डिसअपियरेंस होता है। डिप्लोटीन में क्या होता है, काइज्मेटा का डिसअपियरेंस होता है, और इसमें क्या होता है, एक और एक सेफ्टी स्ट्रक्चर बनाते हैं उसे काइज्मेटा बोलते हैं। और डायकिनेसिस में क्या होता है, इसमें डायकिनेसिस में जो भी काइज्मेटा वगैरह होता है सब कुछ क्या होता है, डिसअपियर होने लगता है। तो in this stage crossing over occurs between the non sister chromatid of the homologous chromosome. जो भी हमारा होमोलोगस क्रोमोसोम होता है उसके नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में क्या होने लगता है, तो क्रॉसिंग ओवर होने लगता है, क्रॉसिंग ओवर करने लगता है और जेनेटिक मटेरियल का आदान प्रदान होने लगता है, जिससे कि जो भी हमारा बाद में क्रोमोसोमल मटेरियल बनता है यानी कि डॉटर सेल में तेईस तेईस का, वो क्या होता है, सेम होता है। नेक्स्ट आता है site of the crossing over the X shaped structure are called the chiasmata. तो जब साइट ऑफ क्रोमो जब क्रॉसिंग ओवर होती है वहाँ पे एक सेप्ट स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम क्या बोलते हैं, काइज्मेटा। ये कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, काइज्मेटा कैसे होता है, तो वो एक्सेप्ट होता है और कब क्यों बनता है, तो क्रॉसिंग ओवर होने के कारण ये क्या होता है, बनता है। नेक्स्ट आता है हमारा मेटाफेज फर्स्ट। मेटाफेज फर्स्ट को मेटा हमने पढ़ा था Meiosis फर्स्ट को, प्रोफेज फर्स्ट, प्रोफेज में पांच स्ट्रक्चर, पांच टोटल पॉइंट के बारे में पढ़ा। अब मेटाफेज फर्स्ट में क्या आता है, एनाफेज फर्स्ट और टेलोफेज फर्स्ट। तो एनाफेज फर्स्ट और टेलोफेज फर्स्ट Mitosis की तरह ही होता है, Mitosis की तरह ही होता है, लेकिन बस इसमें क्या होता है, एनाफेज में सेंट्रोमियर अटैच्ड होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप याद रखिएगा। सेंट्रोमियर क्या होता है, अटैच्ड होता है। जबकि एनाफेज जो Mitosis का एनाफेज था उसमें सेंट्रोमियर क्या हो रहा था, स्प्लिट हो गया था, अलग अलग हो गया था, लेकिन इसमें सेंट्रोमियर डिवाइड नहीं होता है। ठीक, नेक्स्ट होता है साइटोकाइनेसिस और at the end of the form the two cell. इसमें भी क्या होता है, साइटोकाइनेसिस होगा और साइटोकाइनेसिस होगा तो उससे क्या हो जाएगा, सेल जो हमारी थी वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, जिसका क्रोमोसोमल मटेरियल 23 23 हो जाएगा। अब ये 23 23 हो गया। अब इसके बाद से आता है Meiosis सेकेंड। Meiosis सेकेंड में क्या होता है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। Meiosis सेकेंड में जनरली क्या होता है, जो 23 क्रोमोसोम 23 क्रोमोसोम दो सेल बनी, उसमें से क्या हो जाती है, वही उसको दो दो पार्ट में Mitosis, सेम एज Mitosis की तरह प्रोसेस हो जाएगा और उससे चार सेल हमारी बन जाएगी। तो इसको भी फर्दर डिवाइड करते हैं। Further meiosis second start after start after cytokinesis, it also divide into the four stage, prophase second, metaphase second, anaphase second और टेलोफेज। ये जितनी भी चार प्रोसीजर हैं वो कितनी क्या ऐसी होती हैं, तो वो सेम होती है किसकी तरह, Mitosis की जो चार स्टेज थी, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज, उसी की तरह सेम होती है और उसी की तरह डिवाइड कर देती है सेल को, जिससे हमारा क्या बनता है, चार सेल बन के तैयार हो जाता है। उसका साइटोकाइनेसिस हो जाएगा, जिससे हमारा फाइनली फोर सेल बन के तैयार हो जाएगा, जिसका क्रोमोसोमल मटेरियल कितना होगा, 23 23 होगा। चलिए अब इसके ओवरव्यू के बारे में जानते हैं, Mitosis और Meiosis के बारे में इसको शॉर्ट में समझते हैं। जैसे मान लीजिए ह्यूमन सेल सिंगल सेल है, उसकी वजह से क्या होगा, उसमें Mitosis होगा तो इससे क्या बनेगा, दो सेल बनेगी।
दो सेल बनेगी। जो ह्यूमन सेल थी पहले उसका क्रोमोसोम नंबर छियालीस था, अब ये जो डॉटर सेल है इसमें छियालीस छियालीस क्रोमोसोम हो जाएगा, यानी कि फोर्टी सिक्स फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम हो जाएंगे इसमें, ठीक है। यानी कि इसे क्या बोलेंगे हम, इक्वेशनल डिवीजन बोलेंगे, क्योंकि इसमें इक्वेशन यानी कि इक्वेशन मतलब इक्वल डिवीजन है, इक्वेशनल डिवीजन है। It occurs approximately all cell. तो हमारे बॉडी की जितनी भी सेल्स होती है जनरली किसके थ्रू होती है, तो जनरली Mitosis के थ्रू ही डिवाइड होती है। नेक्स्ट आता है ये ह्यूमन सेल मान लीजिए, यानी कि जर्म सेल या रिप्रोडक्टिव सेल मान लीजिए, ये जब ये Meiosis करेगी तो क्या कितनी सेल बनाएगी, तो ये टोटल बनाएगी कितनी, चार सेल बनाएगी, चार डाटर सेल बनाएगी। अगर मान लीजिए इसमें क्रोमोसोम नंबर, ह्यूमन सेल का क्रोमोसोम नंबर छियालीस था, तो इसमें क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री यानी कि तेईस तेईस क्रोमोसोम नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये किसमें चलता है, तो ओनली जर्म सेल्स में चलता है। तो ये हो गया हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक Mitosis और Meiosis. इतना पॉइंट अगर आप याद रखते हैं तो जरूर आपके क्वेश्चन अगर सेल से आते हैं, cell division से आते हैं, तो इतने क्वेश्चन जरूर आपके बन जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये आप लोगों को हमने cell division के बारे में जो ओवर पॉइंट या ओवर नॉलेज दे रखी है, और इसके बारे में अगर डिटेल बहुत ज़्यादा चाहिए तो वो हम धीरे धीरे अपने नोट्स को नेक्स्ट नोट्स के माध्यम से noteskarts.com पे प्रोवाइड करा देंगे, और वो आप वहाँ से जाके नोट्स के पीडीएफ को डाउनलोड करके आप उसको आसानी से पढ़ सकते हैं। तो अभी हमने वीडियो में जो भी पॉइंट अप थे उसको कवर कर लिया है। आगे हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट फोर्थ पार्ट के बारे में, general principle of the cell communication. Cell का कम्युनिकेशन कैसे होता है इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे अगले में। आज के लिए इतना ही friend, thank you to all of you friends.